बाजार में एक कमीज परिचय। बाजारों की श्रृंखला कपास उगाने वालों को सुपर बाजार में कमीज खरीदने वाले से जोड़ती है। इस श्रृंखला में प्रत्येक कड़ी पर खरीद और बिक्री होती है। एक कपास किसान अपने छोटे से खेत में कपास उगाती है। जब कपास के पौधों पर आए डोडे पक जाते हैं और चटक जाते हैं, किसान उनमें से रुई चुनता है। रुई की फसल इकट्ठा करने में कई दिन का समय लग जाता है, क्योंकि डोडे जिनमें रुई भरी है, एक साथ चटक कर नहीं खुलते हैं। रुई एकत्र हो जाने के बाद किसान इसे स्थानीय कपास बाजार में बेचने के बजाय एक स्थानीय व्यापारी के पास ले जाते हैं। कपास की खेती में उर्वरकों और कीटनाशकों के बहुत अधिक निवेश की जरूरत पड़ती है और किसानों को इन सब चीजों को खरीदने पर काफी व्यय करना पड़ता है। फसल की बोनी शुरू करने के समय छोटे किसानों को इन खर्चों की पूर्ति करने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता है या अपने घरेलू खर्चों को पूरा करने के लिए जब किसानों की कोई आय नहीं होती है या आवश्यकता के समय भी किसानों को उधार लेना पड़ता है। व्यापारी आम तौर पर इन छोटे किसानों को इस शर्त पर पैसे उधार देता है कि वे अपनी सारी कपास केवल उसे ही बेचेंगे। जब किसान चुनी हुई और साफ कपास व्यापारी के पास ले आते हैं तो व्यापारी कपास के कुल मूल्य में से ब्याज और मूल ऋण के पैसे काट लेता है और किसान को बहुत थोड़ा पैसा ही देता है। किसान इस बात का अधिक विरोध नहीं करते हैं।